भाजपा के वरिष्ठ नेता व विधायक विपिन सिंह परमार ने कहा है कि प्रदेश में सुख की नहीं बल्कि सूखी सरकार है। धर्मशाला में पत्रकारों से बातचीत करते हुए विपिन सिंह परमार ने कहा कि मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू व्यवस्था परिवर्तन की बात करते हैं, लेकिन उन्हें डर है कि व्यवस्था परिवर्तन करते करते कभी भी सत्ता परिवर्तन हो सकता है। उन्होंने आरोप लगाया कि प्रदेश में आपदा पीड़ितों के लिए केंद्र से आई मदद की बंदरबांट हो रही है और सरकार आपदा में भी भ्रष्टाचार की संभावना तलाश रही है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा भेजी गई राहत राशि प्रभावितों को नहीं बल्कि सरकार अपने चहेतों में बांट रही है। विपिन परमार ने सुक्खू सरकार में कांगड़ा से महज एक मंत्री होने पर इसे प्रदेश के सबसे बड़े जिले के साथ राजनीतिक भेदभाव करार दिया। भाजपा नेता ने सरकार पर भ्रष्टाचार से समझौता करने का भी आरोप लगाया और कहा कि मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू का अपने ही मंत्रियों से तालमेल नहीं है। उन्होंने प्रदेश सरकार को संवेदनहीन भी करार दिया।
इस कांग्रेस की सरकार में तालमेल का अभाव है और श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू बताएँ कि सात महीनों में कभी कभार और इस बार तो शीतकालीन प्रवास भी नहीं हुआ। कहा, मैं परंपराएँ बदल रहा हूँ, व्यवस्था परिवर्तन करना चाहता हूँ, कहीं ऐसा ना हो व्यवस्था परिवर्तन करते करते सरकार का ही परिवर्तन हो जाए। ये लक्षण नजर आ रहे हैं। गारंटियों की बात तो बहुत दूर रही, परंतु जिला कांगड़ा के साथ जो भेदभाव हो रहा है वर्तमान सरकार का, इसका हम कड़े शब्दों में निंदा करते हैं। और कांगड़ा चंबा निचले क्षेत्र का जो के साथ जो सौतेला व्यवहार हो रहा है, उसकी भी कड़े शब्दों में हम निंदा करना चाहते हैं।